अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Learning Arc PSY 510 Organizational Psychology का लेसन नंबर 18 एटीट्यूड। एटीट्यूड इंसान का मेंटल पोजीशन होता है कि वो किस तरह सोचता है, बिहेव करता है या फिर जिन चीज़ों पे बिलीव करता है उन्हें वो किस तरीके से लेके चलता है। इसमें हम तीन कंपोनेंट्स पढ़ेंगे, emotional, informational and behavioural. Emotional में आ सकता है कि एक इंसान की किसी भी चीज़ की तरफ किस किस्म की फीलिंग्स हैं। अगर एक सेल्समैन है तो वो अपने क्लाइंट की तरफ एक बड़ा पॉजिटिव बिहेवियर शो करेगा और क्योंकि उसे लगता होगा कि ये क्लाइंट मेरे लिए फ़ायदेमंद होगा और ये मुझसे कुछ ना कुछ ख़रीदेगा और मुझे प्रॉफिट होगा। देन है इंफॉर्मेशनल। इंफॉर्मेशनल में आ जाता है कि इंसान के किस किस्म की इंफॉर्मेशन को देखता है, उसके क्या आइडियाज़ हैं, क्या बिलीव्स हैं किसी भी चीज़ को लेके। अगर एक क्रिकेटर है और वो देख समझता है कि उसका जो पार्टनर है या उसे इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन है कि उसका जो पार्टनर है वो अच्छा नहीं खेल सकता, तो वो कभी भी उसे लीड नहीं देगा अपने गेम में खेलते हुए। देन है बिहेवियरल। ए बिहेवियरल कंपोनेंट में आ जाता है कि एक इंसान किस तरह बिहेव करता है। इसमें कॉग्निटिव वैल्यूज़ और बिलीव्स आ जाते हैं इंसान के। कॉम्पिटेंस में ये आ जाता है कि एक इंसान में ये एबिलिटी हो कि वो उस चीज़ को परफॉर्म कर सके, और एटीट्यूड में होता है कि वो परफॉर्म करना चाहे। पॉजिटिव एंड नेगेटिव इफेक्टिविटी, इसको हम पी और एन ए से लिखेंगे। पॉजिटिव इफेक्टिविटी आ जाता है कि एक इंसान का पॉजिटिव एटीट्यूड हो चीज़ों को लेके, वो अपनी लाइफ को पॉजिटिव वे में देख रहा हो। अगर एक इंसान अपनी लाइफ को पॉजिटिवली देखा पॉजिटिवली देखेगा तो वो ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा अपनी लाइफ में, एक हैप्पी लाइफ गुजारेगा, हेल्दियर होगा। और ये स्टडी में भी देखा गया कि जो अपनी यंग लाइफ में ज़्यादा हैप्पी थे या अपने पॉजिटिव एटीट्यूड रखते थे तो वो आगे जाके बुढ़ापे में या अपने फोर्टीज़ में भी एक हेल्दी लाइफ गुजारते हैं और लंबे अरसे तक जीते हैं ऐसे लोग। जबकि नेगेटिव इसके उल्ट है। नेगेटिव जो लोग होते हैं, नेगेटिव एटीट्यूड रखने वाले, उनकी लाइफ में ज़्यादा मसले परेशानियाँ उनको देखने को मिलती हैं, वो बहुत डिससेटिस्फाइड नज़र आते हैं अपनी लाइफ से और इसी तरह स्ट्रेस ज़्यादा लेते हैं और उन वो इतने खुश भी नहीं रहते अपनी लाइफ में। देन हमारे पास आ जाता है फंक्शंस ऑफ एटीट्यूड। इसमें हमारे पास तीन चार फंक्शन है, adjustment function, ego defence function, then value expressive function, knowledge function. सबसे पहले हम देखेंगे फंक्शन ऑफ एडजस्टमेंट फंक्शन। इसमें यह आ जाता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में अगर एम्प्लॉय जाता है और वो पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ जा रहा है तो वो वहाँ पे एडजस्ट होते उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मगर एक एम्प्लॉय जो नेगेटिव एटीट्यूड के साथ वहाँ जा रहा है तो उसे वहाँ एडजस्ट होते टाइम लगेगा और उसके लिए वो जॉब मुश्किल का बायस बन जाएगी। ईगो डिफेंस फंक्शन, इसमें यह आ जाता है कि अगर एक इंसान एक गलत डिसीजन ले रहा है और कोई उसे वार्न कर रहा है कि ये डिसीजन तुम्हारा ठीक नहीं है, तो वो उसके लिए नेगेटिव एटीट्यूड बना लेगा अपने जहन में कि जो उसे वार्न कर रहा होगा उसके लिए, और कहेगा कि जी इसमें तो अक्ल ही नहीं है या फिर इसके पास एक्सपीरियंस नहीं है।
और जब उसे आगे जाके पता चलेगा कि उसका जो वार्निंग दूसरे इंसान ने दी थी वो ठीक थी, तो वो उसको अपनी ईगो का मसला बना लेगा और वो उसकी वार्निंग को नहीं सुनेगा। देन वैल्यू एक्सप्रेसिव फंक्शन, अगर एक इंसान ये समझता है कि झूठ बोलना एक बुरी आदत है या नेगेटिव एटीट्यूड है, तो वो अपनी लाइफ में कम झूठ बोलेगा या फिर झूठ नहीं बोलेगा। Then is knowledge function. Attitude हमारी मदद करती है कि हम अपने इर्द गिर्द की दुनिया को जानें, समझें। uh, इसमें ये देखा जाता है कि अगर एक ग्रुप के बारे में एक बिलीव है कि ये ग्रुप झूठ बोलता है या इस ये इस कौम के लोग ज़ालिम होते हैं या सरकश होते हैं, तो अगर वो नहीं भी हैं, उनमें चंद लोग अच्छे भी हैं या तकरीबन लोग अच्छे भी हैं, क्योंकि उस ग्रुप के बारे में ये एक बिलीफ उस माइंड के इंसान के माइंड में बन चुका है, तो वो उसको उसी तरीके से देखेगा। That is knowledge function. Then is changing attitude. Changing attitude एक मुश्किल टास्क है, एटीट्यूड को चेंज करना आसान नहीं होता, मगर विद द टाइम अगर इस पर कोशिश की जाए तो उसको मॉडिफाई किया जा सकता है। सबसे पहले ज़रूरी है कि ये देखा जाए कि किस किस्म की चेंज लाने की ज़रूरत है और फिर उस चेंज लाने में किस किस्म के बैरियर्स आ रहे हैं। प्रायर कमिटमेंट, ये दो तरह के बैरियर्स की यहाँ बात की गई है। पहले प्रायर कमिटमेंट यानी इंसान के जो बिलीव्स जिस पे वो पुख्ता हुआ होता है आ, उनको चेंज करने की ज़रूरत होती है। जिस तरह एक फ़ॉरेन यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट पढ़ के आया आया उसके पास नॉलेज है या नहीं है, उसका वो इंटरेस्ट है या नहीं है, मगर जो कंपनीज हैं वो देखेंगी कि क्योंकि ये फ़ॉरेन यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया तो उसको प्रेफर करेंगी। तो दैट इज़ प्रायर कमिटमेंट कि ये एक इंसान का बिलीफ बन चुका है कि जो बाहर की यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया वो इंटेलिजेंट होगा। Then is insufficient information. एक चीज़ के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन ना हो तो आप समझते हो कि जो चीज़ जिस चीज़ पे मैं बिलीव कर रहा हूँ ये ठीक है, तो अगर इंफॉर्मेशन बढ़ाई जाएगी या इंफॉर्मेशन गेन की जाएगी तो आपके एटीट्यूड उस चीज़ के बारे में चेंज हो सकता है, आपका बिलीफ चेंज हो सकता है। Then how to change attitude, ये चीज़ हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि अपने प्रायर कमिटमेंट को देखें, समझें कि वो क्या चीज़ है, आ, क्या उसके पीछे नॉलेज क्या है, और जब वो नॉलेज आप गेन कर लो, सेकंड पॉइंट वही है, प्रोवाइड न्यू डिफरेंट इन्फॉर्मेशन। जब उस नॉलेज को आप समझोगे, आपके पास उससे मुतल्लिक ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आएगी, ज़्यादा चीज़ें उसके बारे में पता होंगी, तो फिर आपको पता चलेगा कि आपका बिलीफ उसके बारे में सही था या नहीं, और फिर आपको उसका अपना एटीट्यूड चेंज करने की ज़रूरत है। एक और तरीका जो एटीट्यूड चेंज करने में इस्तेमाल किया जाता है वो फियर और पनिशमेंट का है कि पनिशमेंट दे के, स्पेशली बच्चों में ये कि बच्चा अगर एक किसी चीज़ पे यकीन रखता है तो और आपको लग रहा है कि वो ये इस तरह नहीं होना चाहिए, तो ये किया जाता है कि उस बच्चे को उसके लिए पनिशमेंट दे दी जाती है। और फियर में ये है कि आप किसी को बताओ, वार्न करो कि अगर तुम इस तरह करोगे या ये चीज़ें इस तरह करते रहोगे तो आगे चल के तुम्हारे लिए नुकसानदेह होंगी। तो उसको नुकसानात जब गिनवाओ या याद करवाओ तो उससे डर के अपना एटीट्यूड उस उस चीज़ के लिए चेंज कर ले।
Then influence friend and family, friends और फैमिली का बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है एक इंसान की शख्सियत के ऊपर, स्पेशली फ्रेंड्स का, कि जो फ्रेंड्स बोल रहे होते हैं कि ये काम कर लो तो एक जो इंसान है उसे लगता है कि शायद ये मेरे लिए बेहतर है और ये इसी तरीके से होना चाहिए। And same goes with family कि एक फैमिली में कोई ना कोई एक मेंबर ऐसा होता है कि जो इंसान को लग रहा होता है कि ये मेरे क्लोज़ है या इसकी बात ठीक होती है, तो उसकी बातों का भी उस पर असर होता है। Then in psychotherapy, psychotherapy है कि साइकोलॉजिकल मेथड्स को इस्तेमाल करते हुए किसी भी इंसान के मेंटल और इमोशनल डिसऑर्डर्स को ठीक किया जाए। इसमें ड्रग थेरेपी आ जाती है, इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी आ जाती है, देन बिहेवियर थेरेपी आ जाती है। बिहेवियर थेरेपी में जो एक इंसान के इरेशनल फियर्स और अनडिज़ायरेबल हैबिट्स होती हैं इनको ख़त्म किया जाता है। देन ह्यूमनिस्टिक थेरेपी आ जाती है, कॉग्निटिव थेरेपी आ जाती है। कॉग्निटिव थेरेपी के थ्रू जो हमारे नेगेटिव थॉट्स होती हैं इनको ख़त्म किया जाता है और लाइफ को रिकंस्ट्रक्ट करके हमारी लाइफ के गोल्स को पॉजिटिव वे में कंस्ट्रक्ट किया जाता है। इसमें कार्ल रोजर और अब्राहिम मैस्लो का नाम है जो कि बहुत हाईली इंटरेक्टिव क्लाइंट थेरेपिस्ट थे। देन जो साइकोथेरेपी होती है वो या तो कुछ सेशंस पे मुश्तमिल होती है या फिर वो चंद सालों पे मुश्तमिल होती है। इसमें एक क्लाइंट को भी डील किया जाता है, फैमिली काउंसलिंग भी होती है, ग्रुप साइकोथेरेपी भी होती है। Cooperate involvement decision making, इसमें आ जाता है कि जब आप डिसीजन मेकिंग हो रही हो और तीन चार लोग राय दे रहे हो तो उसके ऊपर किसी एक बात पे इत्तेफाक कर लेना चाहिए, कोऑपरेट करना चाहिए। अगर आप रेजिस्ट करोगे तो उससे ये होगा कि जो है एटीट्यूड को डील करना चैलेंजिंग हो जाएगा और डिसएग्रीएबलनेस जन्म लेगी। Then seek first to understand, इसमें हमारे पास ये बताया गया है तीन चार लोग किसी एक बात पे डिसीजन कर रहे हैं और एक तरफ से आपको रेजिस्टेंस नज़र आ रही है, तो ये समझने की कोशिश की जाए कि रेजिस्टेंस किस वजह से है और उसके साथ सॉफ्ट स्किल को इस्तेमाल करते हुए, एम्पैथी को इस्तेमाल करते हुए डीलिंग की जाए और इस तरीके से empathy creates opening for new information and influence to reach through previously locked doors, यानी वो आसानी का बायस बन जाती है एम्पैथी। रिजॉल्व कॉग्निटिव डिसोनेंस, इसमें कहा जाता है कि जब इंसान कोई डिसीजन लेता है या कोई भी हम टास्क कर रहे होते हैं, हमारा किसी चीज़ की तरफ कोई बिहेवियर होता है, तो उसमें ये हम अपने दिमाग में भी सोच रहे होते हैं कि आया मैं ये ठीक कर रहा हूँ या नहीं, वो एक कश्मकश सी चल रही होती है। तो जो हमारे दिमाग में और हमारे बिहेवियर के दरमियान जो एक कॉन्फ्लिक्ट आ रहा होता है ना, उस चीज़ को देखा जाए और ये डिसोनेंस और कॉन्फ्लिक्ट जो है ये हमारे लिए एक पॉजिटिव चेंज का बायस बनता है। ये हमारी पर्सनालिटी में एक पॉजिटिव एटीट्यूड लेके आता है कि हम उस चीज़ को देखते हैं, अपने आप को जज करते हैं कि आया हम ये ठीक कर रहे थे या नहीं, और इस तरह हमें मदद मिलती है कि हम समझ सकें कि हमारा एटीट्यूड ठीक था या हमारे बिहेवियर में क्या चेंजिंग्स लाने की ज़रूरत है। So viewers, this was the lecture, lecture number 18। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफ़िज़।